हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। आप सभी का इस क्लासेस में, Unacademy क्लास में आप सबका स्वागत है। मित्रों, आज से अपन जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं Commerce को लेकर। सबसे पहले जितने भी दोस्तों सभी को गुड इवनिंग। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अब डेली आठ बजे आपको Commerce net की तैयारी कराई जाएगी। Commerce वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो Commerce की तैयारी कर रहे हैं, जो ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं या net की तैयारी कर रहे हैं या जूनियर अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए क्लासेस बहुत ज़्यादा लाभदायक रहने वाली है। क्लियर मित्रों? तो सभी को गुड इवनिंग। टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोग अपनी एक कॉपी और पेन रखिए। जैसे जैसे मैं नोट्स बनाते जाऊँ वैसे आप पढ़ना है, जैसे मैं आपको समझाऊँ उस तरह आपको तैयार करना है। क्लियर मित्रों? सबसे ज़्यादा सबसे पहले दोस्तों कोशिश ये कीजिए कि राजस्थान के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो Commerce की तैयारी कर रहे हैं या जो net की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। आज का टॉपिक ऐसा टॉपिक है जो आरएस में भी काम आता है, आईएएस में भी काम आता है, ग्रेड फर्स्ट में भी काम आता है, मतलब दोस्तों हर एक कंपटीशन एग्जाम में काम आता है। अभी कांस्टेबल के अंदर भी इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट जोड़ा गया, वहां पर भी काम आने वाला है। तो दोस्तों ये वीडियो जो रहेगा, आ, तीन चार दिन की जो क्लासें रहेगी, ये ऑल कंपटीशन एग्जामों के लिए काम आने वाली है। क्लियर मित्रों? तो टॉपिक का नाम क्या है? टॉपिक का नाम है banking सिस्टम्स। दोस्तों टॉपिक का नाम है अपना banking सिस्टम्स के बारे में, यानी banking प्रणाली के बारे में आज अपन बात करेंगे। banking के बारे में आज अपन बात करने वाले। क्लियर मित्रों? तो सबसे पहले तो आप सभी को गुड इवनिंग। देखिए दोस्तों, टॉपिक है banking. banking के बारे में अपन बात करेंगे तो banking के बारे में कैसे टॉपिक चलेगा, मैं आपको इसका एक डायग्राम बनाता हूँ, डायग्राम्स के माध्यम आपको समझाता हूँ। क्लियर मित्रों? सबसे पहले banking को समझने के लिए विद्यार्थियों को दोस्तों ये समझना पड़ता है कि वित्तीय संस्थाएं क्या होती है। ये आपको बता दोस्तों, सबसे पहले आप अपनी कॉपी में इस तरह से लिख सकते हो वित्तीय संस्थाएं। यहां पर लिख रहा हूं वित्तीय संस्था। वित्तीय संस्था का मतलब होता है दोस्तों फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वित्तीय बाजार जिसको अपन कह सकते हैं, वित्तीय बाजार, फाइनेंशियल मार्केट्स के बारे में बात करेंगे। वित्तीय बाजार का मतलब होता है दोस्तों वह बाजार जिस जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, यानी धन का लेन देन किया जाता है, उस बाजार को फाइनेंशियल मार्केट कहते हैं, वित्तीय बाजार अपन कहते हैं। क्लियर मित्रों? अब यहां पर मैं एक डायग्राम्स के माध्यम से आपको बताऊं, वित्तीय बाजार को मित्रों दो भागों में बांटा जाता है। वित्तीय बाजार को दो भागों में बांटकर पढ़ाया जाता है या दो तरह से इसको बांटा गया है। वित्तीय बाजार में मित्रों सबसे पहला पार्ट होता है आपका मनी मार्केट, जिसको बोलते हैं मुद्रा बाजार। वित्तीय बाजार का सबसे पहला पार्ट होता है मनी मार्केट, जिसको बोलते हैं मुद्रा बाजार। वित्तीय बाजार वह बाजार होता है जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, जिसका पहला भाग होता है मनी मार्केट, जिसको बोलते हैं दोस्तों मुद्रा बाजार। क्लियर बात? तो दूसरा होता है पूंजी बाजार, जिसको बोलते हैं कैपिटल मार्केट। कौन सा मार्केट बोलते हैं अपन? कैपिटल मार्केट अपन इसको कहते हैं। क्लियर में तो टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, ऐसी से आपको इंटरेस्टिंग जानकारी दी जाएगी।
जो आपने दोस्तों कभी ऑफलाइन क्लासेस में देखी होगी, आपको ऑनलाइन क्लासेस के अंदर ऐसी जानकारी आपको कभी नहीं मिली होगी। क्लियर? तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, मैंने क्या बताया, फाइनेंशियल मार्केट। फाइनेंशियल मार्केट का मतलब होता है वह मार्केट जहां पर finance का लेन देन होता है, finance की ट्रेडिंग होती है, जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, उस बाजार को वित्तीय बाजार कहते हैं। वित्तीय बाजार के दो भाग होते हैं, एक होता है मनी मार्केट, एक होता है कैपिटल मार्केट। दोस्तों ये होता है मनी मार्केट, वो होता है कैपिटल मार्केट। यहीं पर मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूं यहाँ पर कि जो मनी मार्केट होता है दोस्तों, उस मनी मार्केट को अपन अल्पकालीन वित्तीय बाजार बोलते हैं। कौन सा कालीन बोलते हैं? अल्पकालीन वित्तीय बाजार बोलते हैं इसको। दोस्तों अल्पकालीन वित्तीय बाजार इसलिए कहा जाता है क्योंकि मुद्रा बाजार में अल्पकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है, यानी शॉर्ट पीरियड के लिए, अल्पकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है, इसीलिए इस बाजार को अल्पकालीन वित्तीय बाजार कहा जाता है। क्लियर मित्रों? आगे तो कैपिटल मार्केट को अपन किस नाम से जानते हैं मित्रों? कैपिटल मार्केट को लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल मार्केट के नाम से जानते हैं, अर्थात इसको दीर्घकालीन वित्तीय बाजार के नाम से जाना जाता है। कौन से बाजार के नाम से? दीर्घकालीन वित्तीय बाजार के नाम से जाना जाता है, क्योंकि कैपिटल मार्केट में मित्रों क्या होता है, दीर्घकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है। क्लियर मित्रों? मैं रिपीट करना चाहूंगा। देखिए अभी तक मैंने आपको दो बातें सिखाई। सबसे पहली बात मैंने विद्यार्थियों को यह सिखाया कि वित्तीय बाजार क्या होता है। वित्तीय बाजार का मतलब वह बाजार जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, अर्थात धन का आदान प्रदान किया जाता है, उस बाजार को वित्तीय बाजार कहा जाता है। क्लियर मित्रों? सबसे पहले सारे दोस्त इसको अपनी कॉपी नोट कीजिए, कॉपी बना लीजिए दोस्तों। मैंने कहा ना आपको दोस्तों, आज तीन मार्च, दो तीन मार्च हो चुकी है दोस्तों। तीन मार्च से लेकर आपका मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त तक छह महीने तक आपका पूरा Commerce का नेट पेपर कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके लिए कॉपी मेंटेन कीजिए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सारी चीजें मैं कवर करा दूंगा। क्लियर मित्रों? तो मैंने क्या समझा आपको, सबसे पहले वित्तीय बाजार। वित्तीय बाजार वह बाजार होता है जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है। वित्तीय बाजार के दो भाग होते हैं, एक मनी मार्केट होता है, एक कैपिटल मार्केट होता है। मनी मार्केट का मतलब होता है वह बाजार जहां पर अल्पकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है, और पूंजी बाजार वह बाजार होता है जहां पर दीर्घकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है। क्लियर? चलिए आगे और डायग्राम को बढ़ाते हैं अपन। मित्रों डायग्राम को बढ़ाने के बाद मैं लिखना चाहूंगा कि मनी मार्केट के दो पार्ट होते हैं दोस्तों। आगे मनी मार्केट के दो भाग होते हैं, यानी मुद्रा बाजार को भी अनादर दो भागों में बांटा गया है। ओके, तो दोस्तों मनी मार्केट का एक तो होता है संगठित मुद्रा बाजार, पहला भाग होता है संगठित मुद्रा बाजार दोस्तों, यानी संगठित मुद्रा बाजार का मतलब होता है वह बाजार जो ऑर्गेनाइज होता है। क्लियर? और एक होता है असंगठित मुद्रा बाजार। असंगठित मुद्रा बाजार का मतलब होता है दोस्तों जिसका किसी प्रकार का कोई संगठन नहीं होता, इसको असंगठित मुद्रा बाजार भी अपन कहते हैं। ओके मित्रों, अब देखिए यहां पर बताना चाहूंगा, सबसे पहले मैं बात करूं दोस्तों संगठित मुद्रा बाजार। संगठित मुद्रा बाजार वह बाजार होता है जिसका कोई संगठन होता है, जिसकी कोई ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी एक संस्था होती है। क्लियर? संस्था कौन सी? जैसे मैं बात करूं ऑल बैंक, जितने भी अपने बैंक है दोस्तों वो संगठित मुद्रा बाजार के भाग माने जाते हैं, ऑल बैंक्स। इसके अलावा ऑल All non banking financial companies, ये क्या होती है ये भी आपको सिखाऊंगा दोस्तों। NBFC, non banking financial company. Non banking financial companies वो होती है दोस्तों जो बैंक की तरह होती है, यानी बैंक की तरह कार्य करती है, लेकिन इनके ऊपर banking रेगुलेशन एक्ट 1949 और आरबीआई अधिनियम 1934 के प्रावधान इसके ऊपर लागू नहीं होते। क्लियर बात? तो दोस्तों मैंने क्या कहा कि मुद्रा बाजार को दो भागों में बांटा गया है, एक तो होता है संगठित मुद्रा बाजार और एक होता है असंगठित मुद्रा बाजार। क्लियर? अच्छा, ओम प्रकाश टाक जी कहना चाह रहे हैं कि अल्पकाल में कितनी अवधि होती है सर? ओम प्रकाश जी अल्पकाल में होती है वन ईयर, एक साल तक के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है। पहले आप लोग एक बार देखिए दोस्तों, पहले मैं डायग्राम बना दूं, उसके बाद आपके मैं क्वेश्चन का जवाब दूंगा। मित्रों मस्त रहिए आप लोग, मैं आप लोगों को ऑफलाइन की तरह आपको पढ़ाऊंगा। पहले मैं आपको टॉपिक सिखा देता हूं, उसके बाद आपको दस मिनट का टाइम दूंगा। जितने भी क्वेश्चन आपको पूछने हैं दोस्तों आप पूछ लेना, मैं आपको एक एक आंसर, ऑथेंटिक आंसर आपको देता जाऊंगा। सबसे पहले तो आप लोग जितने ज्यादा जुड़ सकते हो दोस्तों, Commerce के जितने ज्यादा बच्चे हैं दोस्तों उन सभी को आप लोग, सर मेरा net में पॉइंट से रह जाता है लेकिन वापस से यही, बिल्कुल सुनील चौधरी जी अब नहीं रहेगा, don't worry, commerce में नहीं रहने दूंगा, बाकी मेरे को पता नहीं दोस्तों, Commerce का मैं पूरा कंप्लीट करा दूंगा। चलो दोस्तों, असंगठित मुद्रा बाजार। असंगठित मुद्रा बाजार का मतलब दोस्तों जिसका कोई संगठन नहीं होता। जैसे अगर बात करें साहूकार, साहूकार हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि साहूकार भी धन का आदान प्रदान करता है। महाजन, महाजन भी दोस्तों धन का आदान प्रदान करता है। सेठ, सेठ लोग भी धन का आदान प्रदान करते हैं। तो ये सबके सब असंगठित मुद्रा बाजार के पार्ट माने जाते हैं। क्लियर? तो दोस्तों मैंने अब तक क्या बताया, वित्तीय बाजार। वित्तीय बाजार का मतलब वह बाजार, नोट करनी अपने को, वह बाजार जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है उस बाजार को वित्तीय बाजार कहा जाता है, उस बाजार को फाइनेंशियल मार्केट कहा जाता है। वित्तीय बाजार को दो भागों में बांटा जाता है, एक मनी मार्केट, एक कैपिटल मार्केट, एक मुद्रा बाजार, एक पूंजी बाजार। मुद्रा बाजार वह बाजार होता है मित्रों जहां पर अल्पकालीन अवधि के लिए, यानी सामान्यतः एक वर्ष तक की अवधि के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है, अर्थात धन का विनिमय किया जाता है, उस बाजार को मुद्रा बाजार कहा जाता है। पूंजी बाजार वह बाजार होता है जहां दोस्तों जहां पर दीर्घकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है, उस बाजार को दीर्घकालीन वित्तीय बाजार कहा जाता है। क्लियर मित्रों? चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं कि मुद्रा बाजार का एक तो होता है दोस्तों संगठित मुद्रा बाजार। संगठित मुद्रा बाजार वह बाजार होता है जिसका कोई ना कोई संगठन होता है, और असंगठित मुद्रा बाजार वह होता है जिसका किसी प्रकार का कोई संगठन नहीं होता। संगठन मतलब दोस्तों उसकी कोई संस्था नहीं होती। क्लियर? एक एक पॉइंट को समझिए दोस्तों, जो पॉइंट आपको डाउट रहे वहां पर, जो भी पॉइंट आपको डाउट लगे दोस्तों वो पूछ लेना। बिल्कुल मोहित जी, मैं इंग्लिश में बोलता जाऊंगा, मोहित जी आप ठीक है, बिल्कुल मैं, मैं आपको। सुरेंद्र कुमार जी कह रहे हैं मेरा net हो गया। अब आप जेआरएफ की तैयारी कीजिए, ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कीजिए, जूनियर अकाउंट आने वाले उसकी तैयारी कीजिए दोस्तों। दीर्घकालीन, अब देखिए दोस्तों पूंजी बाजार, पूंजी बाजार वह बाजार होता है जहां पर दीर्घकाल के लिए वित्त का आदान प्रदान होता है दोस्तों, दीर्घकालीन अवधि के लिए, इसीलिए इसको दीर्घकालीन वित्तीय बाजार कहा जाता है। मैं बात करना चाहूंगा दोस्तों कि पूंजी बाजार के दो भाग होते हैं दोस्तों, पूंजी बाजार के दो भाग होते हैं। पूंजी बाजार के अंतर्गत मैं आपको यह भी क्लियर कर दोस्तों, पूंजी बाजार के अंतर्गत अगर मैं बात करूं दोस्तों, पूंजी बाजार के अंतर्गत, पूंजी बाजार के अंतर्गत आता है अपना प्रतिभूति बाजार दोस्तों।
देखना सुना दोस्तों मैं क्या लिख रहा हूं, पूंजी बाजार के अंदर प्रतिभूति बाजार। प्रतिभूति बाजार जिसको सिक्योरिटीज मार्केट अपन कहते हैं, प्रतिभूति बाजार वह बाजार होता है दोस्तों, प्रतिभूति बाजार वह बाजार होता है जहां पर प्रतिभूतियों का, सिक्योरिटीज का लेन देन होता है। सिक्योरिटीज बोलते हैं दोस्तों शेयर्स, डिबेंचर, बॉन्ड्स। जहां पर शेयर्स खरीदे जाते हैं, डिबेंचर खरीदे जाते हैं, बॉन्ड खरीदे जाते हैं, उसे बोलते हैं अपन प्रतिभूति बाजार, जिसको बोलते हैं शेयर बाजार। ओके दोस्तों, अब देखिए आगे, मैं यहां पर आगे इस डायग्राम को बढ़ाना चाहूंगा दोस्तों कि प्रतिभूति बाजार के अनादर दो भाग होते हैं दोस्तों। प्रतिभूति बाजार को फिर दो भागों में बांटा जाता है। एक होता है प्राथमिक प्रतिभूति बाजार जिसको बोलते हैं प्राइमरी सिक्योरिटीज मार्केट, एक हो जाएगा प्राथमिक प्रतिभूति बाजार। प्राथमिक प्रतिभूति बाजार मित्रों वह होता है जिसमें किसी कंपनी और इन्वेस्टर के बीच में किसी भी प्रकार का कोई दलाल नहीं होता, कोई ब्रोकर नहीं होता, कोई स्टॉक एक्सचेंज नहीं होता। अर्थात एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में, जैसे एक कंपनी है और वह कंपनी अपने शेयर जनता में इश्यू करती है, तो कंपनी और इन्वेस्टर के बीच में कोई ब्रोकर नहीं होता, कोई मीडिएटर नहीं होता, कोई दलाल नहीं होता। उस बाजार को बोलते हैं प्राथमिक प्रतिभूति बाजार। जब भी कोई कंपनी पहली बार अपने शेयर्स जनता में जारी करती है उसको अपन बोलते हैं दोस्तों आईपीओ। क्या बोलते हैं? आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर उसको कहते हैं। क्या कहते हैं? इनिशियल पब्लिक ऑफर कहते हैं। और इनिशियल पब्लिक ऑफर जिस बाजार के माध्यम से लाया जाता है उस बाजार को बोलते हैं दोस्तों प्राथमिक प्रतिभूति बाजार। इसीलिए प्राथमिक प्रतिभूति बाजार को दोस्तों नवनिर्गमन का बाजार भी कहते हैं, न्यू इश्यू मार्केट भी कहते हैं। इसको न्यू इश्यू मार्केट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर पहली बार सिक्योरिटीज का आदान प्रदान किया जाता है, सिक्योरिटीज को खरीदने बेचने का कार्य किया जाता है। क्लियर मित्रों? <clears throat> आगे उसके बाद बात करेंगे दोस्तों दूसरा पॉइंट। दूसरे पॉइंट पे बात करूंगा, इसको बोलते हैं द्वितीयक प्रतिभूति बाजार। दोस्तों द्वितीयक प्रतिभूति बाजार जिसको बोलते हैं सेकेंडरी सिक्योरिटीज मार्केट। द्वितीयक प्रतिभूति बाजार मित्रों वह बाजार होता है जहां पर उन प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है जिनका क्रय विक्रय पहले किया जा चुका है। ओके मित्रों, यानी कहने का मतलब क्या होता है दोस्तों, द्वितीयक प्रतिभूति बाजार वह बाजार होता है जहां पर किसी कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में कोई ना कोई ब्रोकर कोई ना कोई दलाल होता है। क्लियर मित्रों? आगे आर्मिन, आर्मिन जी कहते हैं इंग्लिश में एक्सप्लेन कर सकते हैं क्या सर? बिल्कुल इंग्लिश में बोलता जाऊंगा आर्मिन जी, बिल्कुल सुनिए, इंग्लिश हिंदी दोनों में मैं ट्रांसलेट करता रहूंगा, आप देखते जाइए सुनते जाइए। क्लियर? देखो अब इस पूरे डायग्राम को एक बार समझ लीजिए, उसके बाद क्योंकि दोस्तों स्टेप बाय स्टेप समझोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा जब आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो। ऑफलाइन का आप आनंद लीजिए, ऑफलाइन क्लासेस के अंदर आप बैठे उसको आनंद लेते पढ़िए। देखिए सबसे पहले पढ़ा अपने वित्तीय बाजार। वित्तीय बाजार वह बाजार होता है फाइनेंशियल मार्केट। फाइनेंशियल मार्केट का मतलब वह बाजार जहां पर finance का ट्रेडिंग होती है, finance का आदान प्रदान होता है, जहां पर वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, उस बाजार को फाइनेंशियल मार्केट कहते हैं, उस बाजार को वित्तीय बाजार कहते हैं। क्लियर? दूसरा, वित्तीय बाजार को दो भागों में बांटा जाता है, एक मनी मार्केट और एक होता है कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट वह मार्केट होता है जहां पर अल्पकाल के लिए, शॉर्ट पीरियड के लिए, शॉर्ट पीरियड के लिए धन का आदान प्रदान होता है, अल्पकाल के लिए वित्त का आदान प्रदान किया जाता है, उस बाजार को मनी मार्केट कहते हैं। इसीलिए मुद्रा बाजार को अल्पकालीन वित्तीय बाजार भी कहा जाता है।
जबकि पूंजी बाजार वह बाजार होता है दोस्तों जहां पर दीर्घकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है। दोस्तों जहां पर दीर्घकाल के लिए धन का आदान प्रदान किया जाता है उस बाजार को कैपिटल मार्केट कहते हैं। इसीलिए कैपिटल मार्केट का दूसरा नाम है दीर्घकालीन वित्तीय बाजार। मुद्रा बाजार को दो भागों में बांटा जाता है, संगठित मुद्रा बाजार जिसका कोई संगठन होता है, जिसकी एक संस्था होती है, जिसका एक नाम होता है, जैसे कोई बैंक, जितने भी भारत के बैंक है वो सारे के सारे संगठित मुद्रा बाजार में आते हैं। जितने भी नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज है, एनबीएफसी है, वो भी सबकी सब संगठित मुद्रा बाजार में आती है। लेकिन दोस्तों जिनका कोई संगठन नहीं होता, जिनका कोई नाम नहीं होता, जिनकी कोई संस्था नहीं होती, जिनकी कोई कंपनी नहीं होती, वो असंगठित मुद्रा बाजार में माना जाता है। और असंगठित मुद्रा बाजार में दोस्तों साहूकार आते हैं, महाजन आते हैं, सेठ आते हैं, ये सब के सब असंगठित मुद्रा बाजार में आते हैं। दोस्तों आगे चलता हूं, देखिए कैपिटल मार्केट में आता है आपका प्रतिभूति बाजार। प्रतिभूति बाजार को इंग्लिश में बोलते हैं securities market. Securities securities market वह मार्केट होता है जहां पर सिक्योरिटीज का, प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है, विभिन्न प्रकार की प्रतिभूतियां। अब दोस्त कई लोग कहेंगे कि प्रतिभूति क्या होती है। प्रतिभूति का मतलब होता है दोस्तों एक कोई भी बॉन्ड, कोई भी प्रपत्र जिसका एक मूल्य होता है, जिसकी एक वैल्यू होती है, जैसे शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड, ये सब की सब प्रतिभूतियां कहलाती है। और प्रतिभूतियों का जो क्रय विक्रय किया जाता है, प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय जिस बाजार के माध्यम से किया जाता है दोस्तों, उस बाजार को प्रतिभूति बाजार कहा जाता है। और प्रतिभूति बाजार के दो भाग होते हैं, एक होता है प्राथमिक प्रतिभूति बाजार और एक होता है द्वितीयक प्रतिभूति बाजार। प्राथमिक प्रतिभूति बाजार का मतलब भी आप समझ लीजिए दोस्तों, प्राथमिक प्रतिभूति बाजार का मतलब होता है कि वह मार्केट जिसमें एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में कोई ब्रोकर नहीं होता, कोई दलाल नहीं होता। अर्थात एक कंपनी के बीच में, जैसे मान लो कोई एक कंपनी है दोस्तों, मान लो कोई एक कंपनी है जो जनता के सामने अपने शेयर इश्यू करना चाहती है। जब वो जनता के सामने अपने शेयर इश्यू करना चाहती है तो इसके लिए किसी न किसी दलाल की आवश्यकता होती है। अगर वो दलाल के माध्यम से, ब्रोकर के माध्यम से, किसी स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से अगर अपनी सिक्योरिटीज को बेचती है, तब तो वो कहलाता है दोस्तों द्वितीयक प्रतिभूति बाजार। यानी द्वितीयक प्रतिभूति बाजार के अंतर्गत किसी न किसी प्रकार का कोई ना कोई स्टॉक एक्सचेंज होता है। स्टॉक एक्सचेंज कौन होता है? जो स्टॉक को एक्सचेंज करने का कार्य करता है, जैसे Bombay stock exchange, national stock exchange, NSE, BSE जो भी है वो। अगर कोई ना कोई स्टॉक एक्सचेंज एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में है, तब तो दोस्तों वो द्वितीयक प्रतिभूति बाजार कहलाएगा। लेकिन एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में कोई दलाल नहीं है, कोई ब्रोकर नहीं है, तो मित्रों वो कहलाएगा प्राथमिक प्रतिभूति बाजार। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, जब भी कोई कंपनी पहली बार अपनी सिक्योरिटीज को, ठीक है दोस्तों, पहली बार कोई कंपनी अपनी सिक्योरिटीज को जनता के सामने इश्यू करती है, यानी पहली बार अपनी सिक्योरिटीज को जनता के सामने बेचने का कार्य करती है, उसको बोलते हैं IPO, initial public offer. Initial public offer का मतलब था कि कंपनी अपनी शेयर्स को पहली बार जनता के सामने ला रही है, इसीलिए आईपीओ को, इनिशियल पब्लिक ऑफर को अपन न्यू इश्यू मार्केट भी कहते हैं, और इश्यू न्यू इसको बोलते हैं प्राथमिक प्रतिभूति बाजार। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए, गौर से सुनिए जो बात बताने वाला हूं। देखिए मित्रों, आगे टॉपिक कुछ ऐसा बनता है कि अगर मैं आपको समझाऊं अच्छी तरह से तो इसका मतलब है दोस्तों कि जो मनी मार्केट है, जो मनी मार्केट है, मनी मार्केट को कंट्रोल करने वाली संस्था है RBI, reserve bank of India. Okay मित्रों, यानी मनी मार्केट की जो रेगुलेटरी बॉडी है, जो इसको रेगुलेट करती है, जो इसको कंट्रोल करती है, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में की गई है दोस्तों। इसके बारे में पूरी डिटेल से समझाऊंगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या कार्य करता है, कैसे कार्य करता है, सारी डिटेल्स आपको बताऊंगा दोस्तों। इसका मतलब क्या हुआ कि मनी मार्केट को कंट्रोल करने का जो पावर है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। मुद्रा बाजार को कंट्रोल करने वाली रेगुलेटरी बॉडी है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। तो दोस्तों सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि पूंजी बाजार को कंट्रोल करने वाली संस्था कौन सी है? तो दोस्तों पूंजी बाजार को कंट्रोल करता है SEBI, security exchange board of India. दोस्तों सेबी के द्वारा सिक्योरिटी, सेबी के द्वारा मनी कैपिटल मार्केट को कंट्रोल किया जाता है, जबकि आरबीआई के द्वारा मनी मार्केट को कंट्रोल किया जाता है। सेबी जिसकी स्थापना हुई है 12 अप्रैल 1988 को दोस्तों, कब हुई है? 12 अप्रैल 1988 को सेबी की स्थापना की गई है। सेबी की स्थापना 12 अप्रैल 1988 में हुई है, जबकि सेबी को वैधानिक दर्जा दिया गया था दोस्तों जनवरी उन्नीस सौ बानवे में। इसलिए सेबी अधिनियम का बना उन्नीस सौ बानवे में, जबकि आरबीआई अधिनियम का बना उन्नीस सौ चौंतीस। सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बानवे है और आरबीआई अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस है। क्लियर मित्रों? अब देखिए इसका मतलब क्या हुआ कि कैपिटल मार-, मनी मार्केट को कंट्रोल करने वाली सबसे बड़ी संस्था कौन है? आरबीआई। और कैपिटल मार्केट को कंट्रोल करने वाली सबसे बड़ी संस्था कौन है? सेबी। अब दोस्तों क्वेश्चन कैसे बनेगा सुनिए ध्यान से। क्वेश्चन कुछ ऐसा बनता है, आपको मैं समझा दूं। अगर आपसे कोई पूछे कि फाइनेंशियल मार्केट को, वित्तीय बाजार को कंट्रोल करने वाली रेगुलेटरी बॉडी कौन है, यानी वित्तीय बाजार को कौन कौन सी संस्थाएं रेगुलेट करती है। रेगुलेट का मतलब होता है उसका कंट्रोल करना, उसको रेगुलेट करना, उसका नियमन करना, उसका नियंत्रण करना। तो वित्तीय बाजार को नियंत्रण करने वाली दो संस्था होती है, एक होती है आरबीआई और एक होती है दोस्तों सेबी। आरबीआई तो जो है मनी मार्केट को कंट्रोल करती है और सेबी जो है दोस्तों वो कैपिटल मार्केट को कंट्रोल करती है। क्लियर मित्रों? तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को दो मिनट का टाइम देता हूं, आप बताइए कि सबसे पहले तो बताइए जो डायग्राम मैंने आपको समझाया है, जो फाइनेंशियल मार्केट की थीम मैंने आपको बताई है, ये सभी विद्यार्थियों को समझ में आ गई क्या? नीतू जी कहना चाह रही सर इंग्लिश टर्म भी मेंशन कर दो प्लीज। बिल्कुल नीतू जी मैं बताता हूं। देखिए नीतू जी, वित्तीय बाजार का मतलब है फाइनेंशियल मार्केट, मनी मार्केट, मुद्रा बाजार मनी मार्केट, पूंजी बाजार कैपिटल मार्केट। क्लियर मित्रों? और बताइए आप लोग, <clears throat> बताइए फटाफट बताइए फास्ट। कोई भी डाउट है एक बार एक बार ओके बोल दीजिए दोस्तों। जैसे ही ओके बोल दो आप लोग थंब डाल दीजिए, ओके कर दीजिए, मैं आगे पढ़ाता जाऊंगा। डाउट क्लियर होता जाना चाहिए, डाउट नहीं रहना चाहिए, एक भी एक भी डाउट नहीं रहना चाहिए। अगर किसी को कोई भी क्वेश्चन पूछना पूछ सकता है। <clears throat> सभी को नमस्कार। देखिए दोस्तों, पहले तो बताइए ये डायग्राम्स जो मैंने आपको समझाया, इस डायग्राम्स की सारी बातें क्लियर हो गई क्या? एक बार ओके बोल दीजिए। <clears throat> दोस्तों एक बार फटाफट क्लियर बोल दो फटाफट, उसके बाद मैं आगे पढ़ाऊं। क्लियर हो गया, ठीक है। डायग्राम्स की कोई भी चीज अगर आपके मन में रह गई तो पूछ सकता है मेरे से, कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहे पूछ सकता है। ओके, सब समझ में आ गया। और इंग्लिश दोस्तों मोहित जी मैं इंग्लिश में इसमें लिख नहीं पाऊंगा क्योंकि डिस्प्ले थोड़ा छोटा है और बहुत सारी चीजें मेरे को बतानी होती है। मैं इंग्लिश में बोलता जाऊंगा, आप अपनी कॉपी रखिए, कॉपी मेंटेन कीजिए। अच्छा, ये राम ज्योति जी कहते हैं prime primary second security market से दोबारा सुनाए। बिल्कुल राम को राम ज्योति बताना। देखिए प्राथमिक प्रतिभूति बाजार, इसको बोलते हैं प्राइमरी सिक्योरिटीज मार्केट। प्राथमिक प्रतिभूति बाजार का मतलब वह बाजार होता है जिसमें एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में कोई दलाल नहीं होता। मैं समझाना चाहूंगा कैसे। मान लो दोस्तों मैं पहली बार एक कंपनी खोलना चाह रहा हूं और मेरे को पैसों की आवश्यकता है। अब पैसों की आवश्यकता है तो सिंपल सी बात है, मैं पैसा कहां से लूंगा, या तो लोन लूंगा। लोन लूंगा तो दोस्तों प्रॉब्लम रहेगी। प्रॉब्लम क्या रहेगी, मेरे को ब्याज चुकाना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, जनता के सामने एक ऑफर दूंगा। ऑफर दूंगा तो जनता को मैं शेयर दूंगा और जनता का पैसा अपने पास लूंगा। अब बच्चे क्वेश्चन पूछेंगे सर जनता पैसा क्यों देगी आपको? पैसा इसलिए देगी दोस्तों क्योंकि कंपनी, मैं उनको शेयर दे रहा हूं। अब तुम कहो सर, सर कंपनी जनता शेयर खरीद के क्या करेगी? तो दोस्तों जैसे जैसे कंपनी मेरी ग्रोथ करती जाएगी, मेरे शेयर्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी और शेयर्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी तो जनता का मुनाफा होता जाएगा। तो जब कोई कंपनी पहली बार जनता के सामने सिक्योरिटीज के माध्यम से, शेयर्स के माध्यम से पैसा कलेक्ट करती है, उस बाजार को नाम दिया गया प्राथमिक प्रतिभूति बाजार, प्राइमरी सिक्योरिटी मार्केट नाम दिया गया। अर्थात प्राथमिक प्रतिभूति बाजार में एक कंपनी और एक इन्वेस्टर के बीच में कोई दलाल नहीं होता, कोई मीडिएटर नहीं होता, कोई ब्रोकर नहीं होता। यानी ना कोई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज होता है, ना कोई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता है या अदर कोई स्टॉक एक्सचेंज होता है। कंपनी डायरेक्ट अपने शेयर जनता को ऑफर करती है और जनता का पैसा अपने पास लेती है। इसीलिए दोस्तों जो आईपीओ होता है, जैसे आपने कई बार जाने अनजाने में नाम सुना होगा आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर, जिसको प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव कहते हैं। आईपीओ का मतलब होता है कि कंपनी पहली बार जनता के सामने आ रही है और जनता से पैसा ले रही है। क्लियर मित्रों? और बताइए, क्लियर दोस्तों? बताइए फटाफट बताइए। चलो ओके, एक बार ओके बताइए दोस्तों, आगे चलूं? ठीक है, आगे लेता हूं। क्लियर में तो सो सारा डायग्राम एक बार आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना, अपनी स्क्रीनशॉट लेके देख लेना, जो भी प्रॉब्लम से पूछ लेना, कोई भी डाउट है डाउट क्लियर कर लो दोस्तों। सबसे पहले आप डाउट सारे क्लियर कर लीजिए, डाउट नहीं होना चाहिए। <clears throat> चलो आगे दोस्तों। सुखदेव जी कहना चाह रहे हैं कि सर मैंने आपका कोर्स खरीदा, 330 प्लस हो रहा है। बिल्कुल ग्रेट सुखदेव जी, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, डाउन मस्त रहो, 330 में आराम सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। अब बस यही है टारगेट अपना कि Commerce को लेकर जो विद्यार्थियों का डर है उसको खत्म करना। Commerce को लेकर दोस्तों जो भ्रम है, Commerce का कोई भी वीडियो नहीं आता दोस्तों, Commerce कोई नहीं पढ़ाता ऑनलाइन आकर दोस्तों, मैं आपको सारा Commerce ऑनलाइन पढ़ा दूंगा। क्लियर? <clears throat> ओके, अब चलते हैं दोस्तों आगे की ओर। अब मैं आपको आगे समझाता हूं दोस्तों, अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आज अपन टॉपिक नोट कर लेना दोस्तों। दोस्तों आज अपन पढ़ेंगे banking को लेकर। अब देखिए banking के बारे में क्या आता है टॉपिक, ये समझना दोस्तों। सबसे पहले अपन banking के बारे में बात करेंगे। और जब दोस्तों किसी टॉपिक के बारे में पढ़ाया जाता है तो उसके नोट्स बहुत शानदार तरीके से बनाने होते हैं। किस तरह से पढ़ाने होते हैं देखिए दोस्तों, पहले मैं बता देता हूं कि banking में पढ़ना क्या होता है दोस्तों। सबसे पहले विद्यार्थियों को बैंक का परिचय पढ़ना होता है कि बैंक का परिचय क्या है। बैंक का परिचय में दोस्तों तीन बातें पढ़ाई जाती है जो मैं आपको पहले मैं बोल देता हूं, उसके बाद समझाता जाऊंगा। बैंक के परिचय में सबसे पहले बताया जाता है कि बैंक जो है वो वित्तीय बाजार के मुद्रा बाजार का भाग है। बैंकों का उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। अच्छा, बैंक किस सूची का विषय है दोस्तों? संघ सूची का विषय। बैंकों के ऊपर नियम कानून बनाने का अधिकार केंद्र का, ना कि दोस्तों राज्य का। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना। बैंक के परिचय में सबसे पहली बात कि बैंक जो है वो वित्तीय बाजार के मुद्रा बाजार का भाग है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, बैंकों का उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है और बैंक जो है वो दोस्तों संघ सूची का विषय माना जाता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात तो दोस्तों वो है कि बैंक जो है वो अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में आते हैं। अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र जिसमें कृषि आती है, द्वितीय क्षेत्र सेकेंडरी सेक्टर जिसमें उद्योग आते हैं, और तृतीय क्षेत्र जिसमें सेवा क्षेत्र आते हैं, बैंक, बीमा, परिवहन, संचार, ये सबके सब दोस्तों, ठीक है, सबके सब। नहीं दोस्तों बिल्कुल नहीं, गोपाल जी मैंने कोई क्लासेज नहीं छोड़ी, ये ऑनलाइन क्लासेज है, इसलिए प्लीज दोस्तों नो कमेंट, केवल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको पढ़ा रहा हूँ। क्लियर? आगे तो बैंक का दोस्तों बता देता हूँ आपको, ऑफलाइन क्लासेज में पढ़ा ही रहा हूँ, ऑनलाइन में ध्यान रखिए, आप लोग ऑनलाइन देखिए। तो बैंक के परिचय में तीन बातें आप नोट करना, अभी नोट मत करना, मैं बता देता हूँ। सबसे पहला बिंदु मैं बता दूं दोस्तों, सबसे पहला बिंदु है कि बैंक जो है, बैंक जो है वो आपके आते हैं दोस्तों मुद्रा बाजार के, वित्तीय बाजार के मुद्रा बाजार का भाग है। बैंकों का उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। बैंक संघ सूची का विषय होता है और बैंक जो दोस्तों अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में आते हैं। पहली बात तो इसको मैं और समझा दूंगा ढंग से डिटेल से। फिर दोस्तों जब बैंक पढ़ाए जाते हैं ना विद्यार्थियों को, तो दूसरा पॉइंट पढ़ाया जाता है बैंक का अर्थ। मैं पहले आपको सिलेबस बता रहा हूं किस तरह से पढ़ना होता है, किस तरह से नोट्स बनाने होते हैं। बैंक का अर्थ। अब दोस्तों बैंक के अर्थ की बात अपन करें तो बैंक एक ऐसी वित्तीय संस्था है जो जनता के जमाओं को स्वीकार करती है और उनके मांगे जाने पर उनका पैसा वापस लौटा देती है। क्लियर मित्रों? बैंक एक ऐसी वित्तीय संस्था है। बिल्कुल मितेश जी सेकंड पेपर पूरा कंप्लीट करा दूंगा, बस थोड़ा टाइम देना दोस्तों। मैं आपको पहले समझाता हूँ, मेरा पढ़ाने का तरीका कुछ अलग रहेगा। मैं आपको ऐसे पढ़ाऊंगा जैसे आप ऑफलाइन बैठ के पढ़ रहे हो। एक चीज को कई बार रिपीट करूंगा, कई बार समझाऊंगा, कमेंट्स पर जवाब दूंगा, एक एक चीज का जवाब दूंगा। आप अपने प्रॉपर नोट्स बना लीजिए दोस्तों। लगभग पांच से छह महीने तक कोर्स चलता है, आपको मैं पहले बता दूं, क्योंकि डेली एक घंटा अगर अपन पढ़ेंगे दोस्तों तो commerce की दस यूनिट को पूरा करने में मेरे को दोस्तों छह महीने लगेंगे और छह महीने आपको पढ़ने हैं कंटिन्यू रूप से। मैं पूरा कोर्स करा के निकलूंगा। रीट का भी कराऊंगा दोस्तों, रीट का भी जल्दी स्टार्ट कर दूंगा, सारे कोर्स आपको कंप्लीट करा दूंगा। क्लियर? अब देखिए तो बैंक का अर्थ ये कहता है दोस्तों, बैंक एक ऐसी वित्तीय संस्था है जो जनता की जमाओं को स्वीकार करती है और उनके मांगे जाने पर उनका पैसा वापस लौटा देती है। क्लियर? सबसे पहले दोस्तों बहुत से लोगों को शेयर करना है, कम से कम राजस्थान के सारे बच्चे जो commerce की तैयारी कर रहे हैं वो अपने से जुड़ने चाहिए, ये आप ध्यान रखना। आपको उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं अगला पॉइंट, अगला पॉइंट क्या रहता है ये दोस्तों, फिर आता है दोस्तों बैंक के प्रकार, कि बैंक के प्रकार आपको समझाऊंगा। अभी मैं आपको सिलेबस बता रहा हूं कि अपन इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। बैंक के प्रकार, बैंक के प्रकार में जब बात करते हैं दोस्तों, बैंक दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अनुसूचित बैंक और एक होता है गैर अनुसूचित बैंक, यानी शेड्यूल बैंक और नॉन शेड्यूल बैंक। अनुसूचित बैंक वह बैंक होता है जिसका उल्लेख आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में किया गया, वो कहलाता है अनुसूचित बैंक। और गैर अनुसूचित बैंक वह बैंक होता है दोस्तों जिसका उल्लेख आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में नहीं किया गया। क्लियर मित्रों, इसके बारे में डिटेल समझाऊंगा और बातें बताऊंगा कि अनुसूचित बैंकों में किन किन बैंकों को शामिल करते हैं, अनुसूचित बैंकों पर कौन कंट्रोल करता है और गैर अनुसूचित बैंकों को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाता है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि बैंक जो होता है, बैंकों को दो भागों में बांटा जाता है। एक होता है अनुसूचित बैंक यानी शेड्यूल बैंक और एक होता है गैर अनुसूचित बैंक यानी नॉन शेड्यूल बैंक। अनुसूचित बैंक का मतलब होता है दोस्तों वह बैंक जिसका उल्लेख आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में जिसका उल्लेख किया गया दोस्तों, यानी जो अपना आरबीआई एक्ट है। तो दोस्तों आपको यह भी पता होना चाहिए आरबीआई एक्ट कौन सा है, 1934। आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में जिन बैंकों का उल्लेख किया गया है वो अनुसूचित बैंक कहलाते हैं और जिनका उल्लेख दूसरी अनुसूची में नहीं किया जाता वो गैर अनुसूचित बैंक कहलाते हैं। ये सब अपन डिटेल से पढ़ेंगे आगे। फिर मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों अगला पॉइंट। अगला पॉइंट जब विद्यार्थी को बताया जाता है वो बताया जाता है बैंक के कार्य, कि बैंक क्या-क्या कार्य करता है। बैंक के कार्य दोस्तों, जब मैं आपको बैंक के कार्य लिखाऊंगा, फंक्शंस ऑफ बैंक के, तो बैंक के नौ कार्य आपको बताऊंगा। देखना दोस्तों, नौ कार्य बड़े इंपॉर्टेंट है। यानी बैंक नौ प्रकार के कार्य करता है, जैसे जनता की जमाओं को स्वीकार करता है, उनके मांगे जाने पे पैसा लौटा देता है। इसके साथ साथ दोस्तों ऋण देने का, अधिविकर्ष का, कई कार्य मैं डिटेल समझाऊंगा। पहले आपको बता दूं कि, कि banking में किन किन टॉपिक्स को चर्चा अपने को करनी है। फिर मित्रों आपको बताना चाहूंगा बैंक के कार्य के बाद आता दोस्तों कि भारत में बैंकों का इतिहास, भारत में बैंकों का इतिहास, ये आपको बताया जाएगा भारत में बैंकों का इतिहास, कि भारत में बैंकों का इतिहास कैसा है। इतिहास की जब बात की जाती है दोस्तों तो 1770 से लेकर 2020 तक के मैं दोस्तों आपको बैंकों के इतिहास बताऊंगा कि बैंकों के हालात कैसे हैं, बैंक कैसे कैसे खुले, कैसे कैसे बंद हुए, बैंकों के अंतर्गत क्या-क्या बातें आती है। <laughs> गोपाल जी रीट का सिलेबस क्या है, बिल्कुल करा दूंगा दोस्तों रीट का, पहले आप देखिए, पहले आप आगे। उसके बाद सेकंड बिंदु पर मैं चर्चा करूंगा दोस्तों। फिर बात करेंगे भारत के प्रमुख बैंक, भारत के प्रमुख बैंकों के बारे में बात करेंगे कि भारत के मुख्य बैंक कौन-कौन से। दोस्तों जब भारत के प्रमुख बैंकों की मैं बात करूंगा तो आपको 15 बैंकों के बारे में बताऊंगा। आरबीआई के बारे में, नाबार्ड के बारे में, महिला बैंक के बारे में, सहकारी बैंक के बारे में, भूमि विकास बैंक के बारे में, आईडीबीआई बैंक के बारे में, सिडबी के बारे में, एग्जिम बैंक के बारे में, नाबार्ड के बारे में। क्लियर दोस्तों, इसके अलावा अपन आईएमएफ के बारे में, इसका वर्ल्ड बैंक के बारे में, डब्ल्यूटीओ के बारे में, इस्लामिक वित्तीय संस्थाओं के बारे में, पेमेंट बैंक के बारे में, यानी 15 बैंकों की डिटेल दोस्तों आपको मैं 15 जो टॉप बैंक्स है उनकी पूरी डिटेल आपको समझाऊंगा यहां पर कि 15 बैंक कौन कौन से, उन बैंकों का कार्य कैसा, वो बैंक कैसे खुले कैसे बंद, उन सभी के बारे में बात करूंगा। क्लियर।
आगे उसके बाद दोस्तों अगला जो बिंदु रहता है उसके बारे में देखिए। अगला बिंदु अपना रहेगा मित्रों, अगले टॉपिक पर आऊंगा, मैं बताऊंगा बैंकों की, बैंकों की समस्या है दोस्तों, बैंकों की समस्या है कि भारत में वर्तमान में बैंकों की क्या-क्या समस्या है, इनके बारे में चर्चा की जाती है कि बैंकों की जब जब भी दोस्तों भारत में बैंकों की समस्याओं की बात आती है तब तब एक ही नाम आता है विजय माल्या को लेकर। के लिए मित्रों कि बैंकों की बड़ी प्रॉब्लम ही उसने क्रिएट की है, अर्थात बैंकों की सबसे बड़ी समस्या है एनपीए, नेशनल अगर sorry non performing assets, non performing. तो दोस्तों इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है कि एनपीए क्या होता है, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स क्या होता है, क्योंकि दोस्तों इसका आरएस मेंस में भी टॉपिक आता है। तो आरएस प्री और मेंस की तैयारी करने वाले जो विद्यार्थी है दोस्तों उनके लिए तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो मैं पूरा डिटेल से बता रहा हूँ। तो दोस्तों बैंकों की समस्याओं में सबसे बड़ी समस्या आती है एनपीए को लेकर, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स को लेकर, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। और उसके बाद मित्रों बताना चाहूँगा आपको अगला जो बिंदु रहेगा लास्ट है वो रहेगा कि बैंक समस्याओं का समाधान, समस्याओं का समाधान, कि समस्याओं का समाधान कि भारत की जितनी भी बैंक है उन बैंकों की जो समस्याएं चल रही है उन समस्याओं का समाधान करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कौन-कौन से आयोग, कौन-कौन सी संस्थाओं का गठन किया गया। यानी सेंट्रल बैंक ने, सेंट्रल जो सेंट्रल के बैंक जो आपके है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसने अब तक क्या-क्या समाधान किया, कौन-कौन से कानून जैसे banking लोकपाल योजना, नरसिम्हन समिति का गठन किया गया, नरसिम्हन समिति का गठन हुआ, banking लोकपाल योजना का आना, बैंक बोर्ड ब्यूरो, इंद्रधनुष योजना। इसके अलावा दोस्तों अपन सर्पापेक्सी एक्ट के बारे में बात करेंगे, इसके अलावा अपन बात करें दिवाला कानून के बारे में बात करेंगे, बैंक करप्टी कानून के बारे में, ऐसे बहुत से कानून बने दोस्तों जो बैंकों की समस्याओं का समाधान करने का कार्य करे। क्लियर मित्रों? अब देखिए <clears throat> आगे तो दोस्तों ये तो हो गया अपना एक पोर्शन कंप्लीट। क्लियर? देखिए दोस्तों अभी तक मैंने आपको दो बातें आज समझाई है। अब एक एक बिंदु पर टोटल मिला के दोस्तों ये आठ बिंदुओं पर चर्चा अपन करने वाले हैं, यानी बैंक का परिचय। मैं बता दूं दोस्तों बैंक के परिचय में तीन बातें आपको नोट करके लिखाऊंगा मैं, कौन कौन सी सुने ध्यान से। सबसे पहली बात जो है दोस्तों ये बताऊंगा कि बैंक जो है एक ऐसी वित्तीय संस्था, बैंक वित्तीय बाजार के मुद्रा बाजार का भाग है। अर्थात बैंक अपन बात करें बैंक का परिचय ये कहता है कि बैंक जो है वो मनी मार्केट का पार्ट है। फिर दूसरा कहता है बैंकों का उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया। तीसरा पॉइंट कहता है बैंक संघ सूची का विषय है। और चौथा पॉइंट कहता है बैंक जो है मित्रों वो अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्रों के भाग माने जाते हैं। क्लियर मित्रों, ये पहला टॉपिक है। तो दोस्तों टोटल मिला के आठ बिंदुओं पर चर्चा की जाती है, तब जाके अपना पूरा banking टॉपिक कंप्लीट होता है और banking टॉपिक पूरा ए से लेकर जेड तक कंप्लीट हो जाता है जब विद्यार्थी इन आठ पॉइंटों से गुजर जाता है। यानी जब किसी को भी अगर banking समझना है तो banking समझने के लिए दोस्तों ये आठों पॉइंट होते हैं, इन आठों पॉइंट्स के बारे में चर्चा करेंगे, इनके बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैंने दो बातें बताई। सबसे पहले आपको मैंने डायग्राम समझा दिया कि वित्तीय बाजार क्या होता है, वित्तीय बाजार का पहला भाग मुद्रा बाजार क्या होता है और वित्तीय बाजार का दूसरा पूंजी बाजार क्या होता है। इस पूरे डायग्राम को मैं एक्सप्लेन कर सकता हूं, आप वीडियो को देख लेना।
फिर मैं बता दूंगा दोस्तों कि banking प्रणाली को समझने के लिए आठों बिंदुओं पर चर्चा की जाती है। यानी banking टॉपिक को समझने के लिए आठों बिंदुओं पर अपन बात करेंगे कि बैंक, बैंक का परिचय वगैरह। इसके अगले पार्ट की ओर मैं जाऊंगा दोस्तों। अब एक एक पॉइंट, सबसे पहले आप दोस्तों पॉइंट नोट करना, बैंक का परिचय। सबसे पहले टॉपिक डालना बैंक का परिचय। एक एक पॉइंट पर अपन चर्चा करते हैं बैंक का परिचय। आप अपनी कॉपी में लिख लेना बैंक का परिचय। जब भी दोस्तों बैंक के परिचय के बारे में बात की जाती है तो मैं आपको समझा दोस्तों, पहली बात, पहला तो ये दोस्तों बैंक जो है वो मुद्रा बाजार है दोस्तों। बैंक जो है वित्तीय बाजार का कौन सा भाग है? मुद्रा बाजार। एक तो ये ध्यान रखना कि बैंक जो है वो वित्तीय बाजार के मुद्रा बाजार में शामिल किया जाता है, ये हम आपको बता चुका। इसीलिए बैंक को अल्पकालीन वित्तीय बाजार भी अपन कहते हैं। क्लियर। आगे दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये ध्यान रखना दोस्तों, बैंक जो है उनका उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। बैंकों का उल्लेख दोस्तों वो संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। संविधान की सातवीं अनुसूची में बैंकों का उल्लेख किया गया है। चौथा पॉइंट, बैंक जो दोस्तों वो संघ सूची का विषय है, यानी बैंकों के ऊपर नियम कानून बनाने का अधिकार किसके पास है दोस्तों? केंद्र के पास है, ना कि राज्य के पास। सहकारी बैंकों को छोड़कर दोस्तों, कोऑपरेटिव बैंक्स को छोड़ दो, बाकी सभी बैंकों पर नियम कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? केंद्र के पास है। अर्थात बैंक जो वो संघ सूची का विषय माना जाता है। क्लियर। आगे बिल्कुल दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, सुखदेव जी सही कह रहे हैं। और मजा आएगा दोस्तों, कोई बात नहीं, अभी नया चैनल है, कोई दिक्कत नहीं, आप सब जुड़ जाइए। डेली जब आएंगे तो बच्चों को शेयर हो जाएगी डेली दोस्तों। अपनी कॉपी को मेंटेन कर लेना, चार महीने आपको देने दोस्तों, चार पांच महीने आपको देने। फिर इसके बाद आपकी Commerce की कोई सा भी एग्जाम हो दोस्तों, Commerce का कोई सा भी एग्जाम हो, मैं ए से लेकर जेड तक कंप्लीट कराऊंगा दोस्तों, ये ध्यान रखना। इसलिए मैं आपको एक एक चीज बता रहा हूँ, अपनी कॉपी नोट कीजिए। मैंने देखो आप जो बताया उसके बाद फिर एक ध्यान रखना दोस्तों, तीसरे बात, चौथा पॉइंट कि बैंक जो है मित्रों, बैंक जो है वो अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र में आते हैं। अर्थव्यवस्था के कौन से क्षेत्र में आते हैं? तृतीयक क्षेत्र में। अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, कृषि प्राथमिक क्षेत्र में आता है, ओके। इसके अलावा दोस्तों उद्योग, उद्योग द्वितीयक क्षेत्र में आता है, और ये जो सेवा क्षेत्र है, सर्विस सेक्टर है, ये तृतीयक क्षेत्र में आते हैं दोस्तों। तो इस, एक तो इसको समझ लेना। ये सभी बताओ कि बैंक के परिचय के चारों के चारों पॉइंट सभी को क्लियर हो गए क्या? एक बार ओके बोल दीजिए। इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर दो दोस्तों, बता देता हूं। देखिए दोस्तों, अपन बात करें कि बैंक का इंट्रोडक्शन, banking इंट्रोडक्शन और बैंक की बात करें तो पहले पॉइंट, पहला पॉइंट नोट करना, बैंक जो है दोस्तों वो फाइनेंशियल मार्केट के मनी मार्केट का पार्ट है, ओके। फाइनेंशियल मार्केट दो टाइप्स का होता है, एक मनी मार्केट और एक कैपिटल मार्केट। तो बैंक जो है वो कौन से मार्केट में आता है? मनी मार्केट में आता है। पहले तो ये नोट कर लेना कि बैंक जो है उसका जो है वो मनी मार्केट का भाग है। अच्छा, मनी मार्केट में भी कौन सा? संगठित, ऑर्गेनाइज मनी मार्केट जो है, क्लियर। दूसरा पॉइंट, बैंकों को अलग संविधान की कौन सी अनुसूची में किया गया है? सातवीं अनुसूची में किया गया है, यानी बैंकों का उल्लेख भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। और तीसरा पॉइंट क्या जाएगा? बैंक जो है वो संघ सूची का विषय दोस्तों, कौन सूची का विषय? संघ सूची का विषय, अर्थात बैंक जो है वो केंद्र सूची का विषय, अर्थात इसमें नियम कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? केंद्र के पास है। उसके बाद आता है तृतीय क्षेत्र, बैंक जो है वो अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में आता है। यहां पर मैं बात को क्लियर करना चाहूंगा, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र, जैसा कि दोस्तों आप जानते हो अर्थव्यवस्था इकोनॉमिक के सेक्टर्स की, अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों की जब मैं बात करता हूं तो अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं दोस्तों। कितने क्षेत्र होते हैं? तीन। एक होता है प्राथमिक क्षेत्र यानी प्राइमरी सेक्टर। प्राथमिक क्षेत्र में आता है दोस्तों कृषि, कृषि को प्राथमिक क्षेत्रों का भाग माना जाता है। एक होता है दोस्तों द्वितीयक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र में आता है दोस्तों उद्योग, जितने भी अपने उद्योग है वो सारे द्वितीयक क्षेत्र में आते हैं, इसलिए द्वितीयक क्षेत्र को उद्योग भी कहते हैं। और तृतीयक क्षेत्र जिसको टेरिटरी सेक्टर अपन कहते हैं दोस्तों, तृतीयक क्षेत्र में आता है सेवा क्षेत्र। कौन से क्षेत्र आता है? सेवा क्षेत्र। और बैंक एक सेवा क्षेत्र है, इसलिए बैंकों को है तृतीयक क्षेत्रों में शामिल किया गया है, अर्थात बैंक जो है वो सर्विस सेक्टर का पार्ट माना जाता है। क्लियर मित्रों? आगे <clears throat> अब दोस्तों बताइए, अब तक जो बातें बताई वो सभी को क्लियर हो गई क्या? बताइए दोस्तों, एक बार ओके बोल दीजिए। मैंने आप तीन स्लाइड्स के माध्यम से बातें दी है, मैं बता देता हूं दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट वित्तीय बाजार, उसके भाग और उसके आधार भाग। वित्तीय बाजार में मनी मार्केट को कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई। और कैपिटल मार्केट को कौन कंट्रोल करता है? सेबी। एक तो ये बता चुका, क्लियर मित्रों? अच्छा अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट बताया banking, कि banking को पढ़ाने के लिए कौन कौन से पॉइंट पढ़ने होते हैं। सबसे पहले बैंक का परिचय, फिर बैंक का अर्थ, फिर बैंकों के दो प्रकार, फिर बैंकों के नौ कार्य, भारत में बैंकों का इतिहास 1770 से लेकर 2020 तक का इतिहास वो मैं आपको बताऊंगा, पूरा डिटेल से बताऊंगा। उसके बाद आता है दोस्तों भारत के प्रमुख बैंक, जिसमें अपन 15 बैंकों के बारे में चर्चा करेंगे। आरबीआई को लेकर, नाबार्ड को लेकर, सहकारी बैंक को लेकर, भूमि विकास बैंक को लेकर, आईडीबीआई, सिडबी, महिला बैंक, वित्तीय, इस्लामिक वित्तीय बैंक, इसके अलावा payment bank, small finance bank, IMF, world bank, WTO, इसके बारे में बात करेंगे। तो अपन इसके अलावा दोस्तों अपन ये भी बात करेंगे न्यू डेवलपमेंट बैंक, नया विकास बैंक। तो 15 बैंकों की डिटेल से अपन चर्चा यहाँ पर करेंगे। फिर बात करेंगे बैंकों की समस्या कि भारत में बैंकों की कौन कौन सी समस्या है। समस्या में एनपीए सबसे बड़ी बात है, तो एनपीए क्या होता है, एनपीए के बढ़ने के क्या कारण है ये बताऊंगा। फिर इन समस्याओं का समाधान करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्या कार्य किया गया, क्योंकि दोस्तों मैंने क्या बोला कि बैंकों की समस्याओं का समाधान करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कार्य किया। मैंने स्टेट गवर्नमेंट क्यों नहीं बोला, क्योंकि बैंकों पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है दोस्तों, केंद्र के पास है, राज्य के पास बिल्कुल भी नहीं है। फिर मैंने आपको परिचय बताया दोस्तों, परिचय में मैंने आपके सामने बिंदु रखा कि बैंक जो है वो मनी मार्केट का पार्ट है, समझा चुका। बैंकों का उल्लेख संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। बैंक संघ सूची का विषय अर्थात बैंकों पर नियम कानून बनाने का अधिकार किसके पास है, संघ मतलब केंद्र के पास, और बैंकों को अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्रों में शामिल किया गया है। ओके, मुद्रा बाजार का कौन नियंत्रण करता है? पुरुषोत्तम जी, मुद्रा बाजार को आरबीआई कंट्रोल करता है, reserve bank of India control करता है, जबकि कैपिटल मार्केट को सेबी कंट्रोल करता है। और बताइए तो दोस्तों यहां तक सभी क्लियर हो गया क्या? क्योंकि दोस्तों कल अपन जो चर्चा करेंगे बैंक का अर्थ, बैंक के कार्य, बैंक के प्रकार, ये तीन बिंदुओं पर कल चर्चा करेंगे। एक एक पॉइंट को, आठ पॉइंट है दोस्तों, आठ पॉइंट को मैं अगले चार क्लासों में समझाऊंगा। ये पहली क्लास थी, अब बाकी तीन क्लासों के माध्यम से आपको और समझाऊंगा।
सर सातवीं अनुसूची मतलब मोहित जी बताऊंगा, देखो दोस्तों मोहित जी आपको बताना चाहिए भारतीय संविधान के अंदर टोटल कितनी अनुसूची है? बारह। भारतीय संविधान के अंदर टोटल बारह अनुसूची है, जिसमें संविधान की सातवीं अनुसूची में दोस्तों केंद्र और राज्य के बंटवारे की बात की गई है। यानी सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बंटवारे की बात की गई है कि कौन कौन से मामलों पर केंद्र योजना बनाएगी और कौन से मामले पर राज्य और कौन से मामले पर दोनों। तो सातवीं अनुसूची में तीन अनु, तीन सूची है, संघ सूची यानी यूनियन लिस्ट, राज्य सूची यानी स्टेट लिस्ट, समवर्ती सूची यानी कॉन्करेंट लिस्ट। ठीक है मोहित जी, तो जो बैंक जो है वो यूनियन लिस्ट का पार्ट है, यानी संघ सूची का भाग है। इसका मतलब है कि बैंकों पर नियम कानून बनाने का अधिकार केंद्र के पास है। क्लियर, यानी बैंकों पर नियम कानून बनाने का अधिकार केंद्र के पास है, राज्य को नियम कानून बनाने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं है। और बताइए इसके अलावा मनी मार्केट और मुद्रा मार्केट में क्या अंतर है? कुछ अंतर नहीं दोस्तों, एक ही बात है पुरुषोत्तम जी, एक ही बात है, मनी मार्केट और मुद्रा बाजार एक ही बात है, कोई अंतर नहीं है। और बताइए, ठीक है, तो बताइए फटाफट बताइए दोस्तों, यहां तक ओके हो गया क्या? एक बार ओके बोल दीजिए। सभी विद्यार्थियों को जो बात मैंने समझाई वो सारी क्लियर हो गई क्या? फटाफट बताइए। पॉइंट डाउट नहीं रहना चाहिए दोस्तों, किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रहना चाहिए, जो भी बात मैंने बोल दी वो क्लियर होनी चाहिए। ये बताइए एक बार ओके बोल दीजिए सभी लोग दोस्तों, क्लियर हो गया क्या? नहीं मोहित जी thank you बोलने की आवश्यकता नहीं है, मेरा कर्तव्य है दोस्तों आपको पढ़ाना और अच्छी तरह से पढ़ाना, आपको एक फ्री ऑफ कॉस्ट इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको क्लास प्रोवाइड कराना, यही मेरा उद्देश्य है दोस्तों। ऑनलाइन पढ़ाने का मेरा एक ही पर्पज है, जो बच्चे शिक्षा से वंचित हो दोस्तों उनको अच्छी शिक्षा प्रोवाइड कराना और ऑफलाइन जैसी शिक्षा उनको उपलब्ध कराना, यही मेरा उद्देश्य है। बताइए दोस्तों इसके अलावा क्लियर दोस्तों? तो दोस्तों अब मैं ओके हो गया सर, नोट्स बोल के लिखवाने जिससे कि सम, समझाने में बिल्कुल मैं लिखा रहा हूं दोस्तों, बोल के लिखा रहा हूं, मैंने एक ही बात को तीन तीन चार बार बोला है। आप वीडियो को आराम से पॉज कर करके देखें दोस्तों, थोड़ा थोड़ा देखिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, आपको अदर वीडियो की जो जानकारी होगी दोस्तों, तो आप लोग जो फेसबुक पेज है दोस्तों, इकोनॉमिक अपडेट के नाम से जो मेरा फेसबुक पेज है उसको आप देख लीजिए, वहां पर आपको सारा डाटा मिल जाएगा। क्लियर दोस्तों? इसके अलावा जीके मुकेश पंचोली सर के नाम से जो टेलीग्राम है वहां देख लीजिए, आपको वहां पर सारे डाटा मिल जाएंगे। जीके मुकेश पंचोली सर के नाम से जो टेलीग्राम ऐप है उसको भी आप देख सकते हो दोस्तों, यानी जीके मुकेश पंचोली सर के नाम से जो टेलीग्राम ऐप है वहां पर भी आपको सारी बातें प्रोवाइड हो जाएगी। क्लियर दोस्तों? तो इन सभी के बारे में अपन बात करना चाहेंगे दोस्तों। सारे टॉपिक्स अपने कंप्लीट हो चुके हैं, सारी बातें अपनी कंप्लीट हो चुकी है, यहां तक की सारी बातें मैं आपको बता चुका। क्लियर? चलो ठीक है, तो आज के लिए मैं विदा लेता हूं। कल अपन तीन टॉपिक के बारे में बात करेंगे, मैं बता देता हूं। सबसे पहले अपन कल बैंक का अर्थ पढ़ेंगे, फिर बैंक के कार्य पढ़ेंगे, फिर बैंकों के प्रकार पढ़ेंगे, फिर भारत में बैंकों का इतिहास पढ़ेंगे। तब जाके एक एक टॉपिक को क्लियर करते जाएंगे और आपका सारा कोर्स मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा कराता रहूंगा। तो आज तक की जो जानकारी मैंने आपको दी थी, उम्मीद करता हूं आप सभी को समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट हो दोस्तों तो नीचे आप कमेंट डाल देना, मैं कमेंट्स का रिप्लाई कर दूंगा। कोई भी प्रॉब्लम उसका ऑथेंटिक जवाब आपको देता रहूंगा। क्लियर? तो दोस्तों सेबी की स्थापना किस आयोग के, दोस्तों इसका कोई प्रावधान नहीं है, सेबी के बारे में कुछ नहीं, बस ये ध्यान रखना सेबी की स्थापना 12 अप्रैल 1988 को हुई थी। क्लियर, ये ध्यान रखना। तो दोस्तों अपन बात करते हैं, आज के मैं टॉपिक क्लियर करता हूं। तो कल मैं इसी समय 8 बजे वापस आऊंगा दोस्तों, डेली आपके साथ 45 मिनट को लेकर, यानी एक से मतलब लगभग एक घंटे की क्लास जो रहती है वो आपको प्रोवाइड कराता रहूंगा। अच्छे नोट्स बनाइए, अच्छे तरह पढ़िए और Commerce को लेकर बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है। Commerce आपको पूरा कंप्लीट करा दिया जाएगा और Commerce से संबंधित जो भी एग्जाम होगा आसानी से आप क्लियर कर लोगे। क्लियर दोस्तों? तो मैं विदा लेता हूँ आज के लिए, बाय बाय, thank you, धन्यवाद।